मुंबई के नाकपाड़ा में मुंबई बाग में प्रोटेस्ट करने वाली करीब 300 महिलाओं पर केस दर्ज किया गया है मुंबई पुलिस ने BMC की शिकायत पर Bombay Police Act के तहट ये मामला दर्ज किया है इसके पहले महिलाओं को जो पूरुस पानी चाय खाना पहुचा रहे थे पुलिस ने उन लोगों को भी 149 के तहट नोटिस दिया है आपको बता दे जो कमेटी इस प्रोटेस्ट को और्गनाईज कर रही थी उस कमेटी ने 6 फरवरी को शाम 5 वजे ही महिलाओं से प्रोटेस्ट खत्म करने को कहा था मगर महिलाओं को जानकारी दी गई कि राजसरकार हमारी बात मान रही है तो प्रोटेस्ट का कोई मतलब नहीं है मगर महिलाओं का कहना है कि सिर्फ राजी नहीं पूरे देश की बात है प्रोटेस्ट जारी रहेगा कहीं न कहीं कमेटी पीछे हट गई मगर महिलाओं का हौसला और बढ़ गया बल्कि उसी दिन 6 फरवरी की शाम में बड़ी संख्या में महिलाएं इस प्रोटेस्ट में पहुच गई और प्रोटेस्ट अभी तक जारी है बीमसी ने करेब 300 महिलाओं पर केस दर्ज कराया है कि महिलाएं रोट ब्लॉक करके बैठी हुई है जिसकी वजह से रोट के मरमत का कारिय रुका हुआ है केस होने के बाद महिलाओं का कहना है कि जब तक सरकार कानून वापस नहीं लेती है मुंबई बाग में इसी तरह का प्रदर्शन जारी रहेगा इतना यह है बिकॉज लाइक वी ओल नो यह शाहिन बाग के औरतों के समर्थ में भी हम यहां पर बैठे है तो वहां पर भी जिस तरीके से उठाने की तरीके आजमाएं जा रहे हैं उसी तरीके से यहां पर भी कोशिश कर रहे हैं अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें